एक बड़ी और एक्सक्लूसिव रिसर्च आपके लिए आने की तैयारी में है और वो है bajaj auto के buyback को लेकर। आज bajaj auto अपने buyback की डिटेल्स का ऐलान करेगा, बोर्ड बैठक है। हमारी रिसर्च टीम ने यह पता लगाने की कोशिश की कि buyback कितना हो सकता है, किस प्राइस पर हो सकता है। तो आइए जरा डिटेल जान लें। पेश है ZeeBusiness की एक्सक्लूसिव रिसर्च। अरमान तैयार है हमारे साथ। अरमान बताइए कितना buyback करेगी, किस प्राइस पर हो सकता है और कोई रेंज वगैरह दिख रही तो वो बताइए जरा।
करेक्ट सर, जो हमने एनालिसिस करी है उस हिसाब से जो हमारा buyback का प्राइस निकल के आ रहा है वो आ रहा है 4300 से 4500, 4500।
चार हजार तीन सौ से चार हजार पाँच
और जो कितने, कितना अमाउंट का buyback हो सकता है वो निकल के आ रहा है हमारा 4750 से लगभग 6950 करोड़ का buyback हो सकता है। इतना ये अमाउंट का buyback हो सकता है।
सौ। ओके,
तो उस हिसाब से जो रेंज का जो इक्विटी शेयर्स निकल के आ रहे हैं उस हिसाब से जो वो निकल के आ रहे हैं 3.6 से लेकर 5.5% ऑफ टोटल इक्विटी शेयर्स का buyback किया जा सकता है। अब इसके पीछे हमारा रीजंस क्या है, लॉजिक्स क्या है। जब सितंबर 2000 में कंपनी ने buyback किया था, जो उस समय जो सरप्लस कैश, बैंक और इन्वेस्टमेंट था उसका लगभग 36.6% का उन्होंने buyback किया था। उस समय जो ये सरप्लस कैश और इक्विटी सरप्लस कैश और जो इन्वेस्टमेंट था वो लगभग 2000 करोड़ का था। और हाल ही में अभी अगर प्रेस रिलीज में अगर कंपनी ने बताया कि वो अभी उनका लगभग 19,000 करोड़ का है, तो वो काफी बढ़ चुका है। तो हमने एक रेंज ली कि 25% अभी का और जो पिछली बार का किया था 36.6%, उस हिसाब से रेंज निकल के आई आपकी 4750 करोड़ से 6950 करोड़। उसी के साथ साथ जो ऐलान का जब ऐलान किया जाता है buyback का, उसके पिछले महीने का जो लो, लोएस्ट लेवल है वहाँ से लगभग 19 से 20% प्रीमियम पर आता है buyback. तो अभी का मौजूदा अगर पिछले एक महीने का देखेंगे तो लोएस्ट था 3650, वहाँ से अगर आप प्रीमियम निकाल के देखेंगे तो वो बनता है 4360 के आसपास।
ओके,
तो एक परफेक्ट रेंज हमने निकाली कि 4300 से 4500, क्योंकि अमाउंट काफी अभी कैश एंड बैंक काफी बहुत ज्यादा है, तो एक परफेक्ट एस्टिमेट निकालना कि एकदम कितना किस प्राइस पे आएगा वो थोड़ा मुश्किल है, इसलिए हमने एक रेंज का डेटा लिया।
परफेक्ट,
और उसी के साथ साथ क्योंकि जब वो पिछली बार जब buyback किया था तब वो 728 करोड़ का किया था और 1.82 करोड़ शेयर्स buyback किए गए थे, जो कि इक्विटी शेयर्स के लगभग 15% है। पर क्योंकि एक रूल ये है buyback के लिए कि आप 25% से अगर आपका पेड अप कैपिटल रिजर्व से ज्यादा अगर buyback आप कर ही नहीं सकते, वो मैक्सिमम buyback है। और वो 25% जो अभी मौजूदा इक्विटी कैपिटल का आता है लगभग 7,460 करोड़। तो ये वाली जो हमारी रेंज है 4,750 से 6,950, ये एक बेस्ट केस एस्टीमेट हमने निकाला है जो कंपेयर हो सकता है।
ओके। तो ये आपके लिए buyback पर पूरी की पूरी डिटेल्स bajaj auto। इसमें एक चीज जो ध्यान में रखने वाली बात, हमने कई सारे buyback आपके सामने रखे हैं, एकदम परफेक्ट रखे हैं, ज्यादातर आईटी कंपनियों के, लेकिन वहां पर यह होता है कि buyback का एक ट्रैक रिकॉर्ड और हिस्ट्री होती है, और एक नहीं कई सारे buyback और हर साल दो साल तीन साल में buyback आता है। ये बाईस साल बाद दे रहे हैं। बाईस साल पहले bajaj auto अलग थी, आज अलग है। बैलेंस शीट की साइज अलग थी, आज अलग है। बाईस साल पहले राहुल बजाज साहब का मैनेजमेंट था, अब राजीव बजाज साहब का है। सो इसलिए इस ये buyback की जो रिसर्च है इसको इंडिकेटिव रिसर्च के तौर पर मान के चलें। परफेक्ट रिसर्च हम दावा नहीं कर रहे हैं क्योंकि बहुत लंबे समय बाद हो रहा है। ये अगर bajaj auto तीन चार तीन चार साल में buyback करे तो हम बिल्कुल परफेक्ट बता देंगे आपको कि क्या आएगा।
एग्जैक्टली
तो बस आपके सामने ये डिटेल्स इसलिए रखिए ताकि आपको एक ब्रॉडली अंदाजा रहे, ये ध्यान में रखिएगा।
बिल्कुल।
हम भी देखते हैं कि कितना क्या कुछ सही होता है, ये डेटा क्रंचिंग हमारा <clears throat> करती नहीं है तो पहली कंपनी है जो बाईबैक करी ऑटो स्पेस में, कोई नहीं करता आजकल।
और ऑटो कंपनीज यूजुअली बायबैक ज्यादा फीचर में आते एग्जैक्टली
तो <clears throat> बस आपके लिए जब ये रिसर्च हम रख रहे हैं तो ये ध्यान में रखिएगा।
जी सर, तो ये है आपके लिए खास रिसर्च bajaj auto के बायबैक पे आज ही आने वाला है फैसला, उस पर है हमारी नजर।